मेरे प्यारे दोस्तों, मैं Ratna Bhushan, friend motivator and guide to IAS aspirant, international motivational speaker, leadership trainer, CEO, coach, political strategist and policy adviser. उन्नति कैसे करें, स्वेट मार्डन की प्रसिद्ध पुस्तक उन्नति कैसे करें। जिन्हें एक नियमित और निश्चित आय होती है उनके लिए बचत की यह समस्या पर्याप्त कठिन है। कारण असंख्य आकस्मिक व्यय, नगणित प्रलोभन है, असीम मांगे हैं, इन सबको वश में करना या दूरदर्शिता से उन्हें देख लेना बड़ा कठिन होता है। पर जिनकी नियमित नियमित और निश्चित आय नहीं होती उनके लिए तो यह समस्या सुलझानी प्राय असंभव ही होती है। कहा जाता है कि मानवता समूचे रूप में सदा ही एक वर्ष की भूख पर जीवन व्यतीत करता है। निश्चय ही केवल निश्चय ही केवल बहुत कम प्रतिशत मनुष्य अपने पूरे एक वर्ष की आय को सुरक्षित बचा कर रखने की स्थिति में होता है। अर्थात ऐसे लोग इन्हें गिने ही हैं जिनके पास वर्ष भर का खर्च पहले से ही पड़ा हो और वे अपनी पूरी एक वर्ष की आय को ज्यों का त्यों सुरक्षित जमा करते चले गए और जो कुछ उन्होंने पिछले वर्ष जमा किया था खर्च के लिए उसी में से पैसा निकाले। यदि यह बात संभव हो सके तो व्यय करने की कला, व्यय करने की कला, व्यय करने की कला सीखने के लिए बहुत अधिक आसानी हो सकती है। यानी कहने का मतलब है कि आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, उस पर काम नहीं करना है और दूसरे की बातों पे देख के नहीं काम करना, दूसरे को देख के नहीं काम करना है। वो पता लगा कि पंजाबी बाई नेचर में, पंजाबी बाई नेचर में खाना खाने जा रहा है, बीस पच्चीस हज़ार रुपया खर्चा कर रहा है और आप उस, आप भी उसको देखे देखी खाना खाने जा रहे हैं तो आप तो लुट गए। तो दूसरे को देख के काम नहीं करना है। आप अपनी आमदनी देखिए, अपनी परिवार देखिए और उसी दायरे में रह करके धीरे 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 आगे बढ़िए। वास्तव में व्यय करने की कला बचा कर रखने की कला है। यदि कोई मनुष्य बचा कर रख सकता है तो जब भी व्यय की अनिवार्य आवश्यकता आए तो वह उस अवसर पर व्यय कर सकता है, क्योंकि उसके पास उस अवसर पर व्यय करने को पैसा होता है। यह निश्चित बात है कि व्यय का विज्ञान इस ज्ञान को प्राप्त करने का आश्रित है कि आवश्यक से अनावश्यक व्यय को पृथक कैसे किया जाए और आवश्यक को कैसे, आवश्यक की पहले पूरी तरह पूर्ति की जाए फिर अनावश्यक। तो आवश्यक जो पूर्ति होती है उसको देख करके उसके लिए इम्पोर्टेंट है कि आप एक डायरी में नोट कर लीजिए कि आपके एक महीने के आवश्यक खर्च क्या हैं, आवश्यक खर्च क्या है, उसका बजट क्या है। उसके बाद जो पैसा बचता है कुछ पैसा बचा करके अपने पास रखिए, मतलब बैंक में जमा करिए, उसके बाद कुछ करिए। पीटी बानरम का कथन है कि जिन नर या नारी को अपनी प्रत्येक सनक या लालसा की पूर्ति करने की आदत पड़ जाती है, उन्हें सर्वप्रथम अपने अनेक अनावश्यक खर्चों में कटौती करना अत्यंत कठिन प्रतीत होता है।
उन्हें एक छोटे घर में रहना या कम कीमती फर्नीचर पर निर्वाह करना बड़ा आत्मत्याग दिखाई देता है। कम इष्ट मित्रों, कम कीमती वस्त्रों, कम नौकर चाकरों, कम नाच गानों, कम प्रतिभोजों, कम नाटक सिनेमाओं, कम गाड़ियों, कम आनंद यात्राओं, कम धूम्रपान, कम सुरापान और अपव्यय की अन्य बातों पर काम कम करना पड़ना कठिन मालूम होता है। परंतु यदि एक बार वे कुछ एक पैसों से ही जिनके, जिन्हें कि व्यर्थ समझकर यूँ ही उड़ा देते हैं, बचत करने का श्री गणेश करें या थोड़े से धन को ब्याज के लिए जमा करा दें या विचार पूर्वक किसी कंपनी के शेयर में लगा दें तो कुछ काल उपरांत उन्हें उससे आनंद प्राप्त होगा, उसका वर्णन नहीं हो सकता। वे देखेंगे कि उन्होंने जो मुट्ठी भर पैसे जमा किए रहे, जो मुट्ठी भर पैसे जमा कराए, वे किस तरह आपसे बढ़ कर बढ़ने लगते हैं। साथ ही इससे मितव्ययिता की जो आदत उन्हें पड़ेगी और बहुत सी बुराइयों से जो उनका पिंड छूट जाएगा, उससे उन्हें अतिरिक्त आनंद की प्राप्ति होगी। एक पुराना सूट एक और सीजन काट देगा। किसी हमाम स्नान की अपेक्षा शीतल जल से स्नान उन्हें अधिक आनंददायी होगा। गाड़ी की सवारी की अपेक्षा पैदल सैर और पदयात्रा उन्हें अधिक आनंददायी होंगी। आनंददायी होंगी। मनोरंजन के लिए वे मित्रों की बैठक, सायंकालीन अध्ययन या एक घंटे का खेल उन्हें अधिक आनंददायी होगा जब वे बचत से प्राप्त होने वाली आनंद का अनुभव हो जाएगा। तो वे पचास डॉलर, सौ डॉलर, एक हज़ार की पार्टी की योजना नहीं बनाएँगे, दस हज़ार की पार्टी की योजना नहीं बनाएँगे। हजारों बल्कि लाखों लोग एक बार महत्वपूर्ण जीवन भर के लिए पर्याप्त धन को जमा करके भी गरीब हो जाते हैं, केवल इसलिए कि वे अपनी पहुँच और सामर्थ्य से बहुत अधिक ऊंचे स्तर के जीवन की योजना बना बैठते हैं। कई परिवार प्रतिवर्ष सैकड़ों डॉलर व्यय करते हैं, परंतु कुछ परिवार ऐसे हैं जो इसका बीसवां भाग व्यय करके इससे अधिक सुख सुविधा का उपभोग करते हैं। इसका कारण है उनका विवेकपूर्ण व्यय। संपन्नता वास्तव में निर्धनता की अपेक्षा अधिक कठोर परीक्षा है, विशेषतः अकस्मात संपदा की प्राप्ति। अकस्मात संपदा की प्राप्ति। एक पुरानी कहावत है, सरलता से आया धन सरलता में ही चला जाता है। सरलता से आया धन, सरलता से आया धन सरलता में ही चला जाता है। यह सत्य है। जो आसानी से धन आया है वो आसानी से ही जाएगा। यह सत्य। अभिमान और शान की भावनाओं को जब खुली छूट मिल जाती है तो वह घुन की तरह चिपट जाती है और मनुष्य की सांसारिक वस्तुओं को, धन संपत्ति को पूरी तरह चाट जाती है, चाहे वो धन संपत्ति छोटी हो या बड़ी, हजारों में हो या लाखों में। बहुत से लोग ज्यों ही धनी होने लगते हैं तो ही अपने विचारों और कल्पनाओं को खुली छूट दे देते हैं और ऐशो आराम के लिए, सुख भोग के लिए बेतहाशा खर्च करने लगते हैं।
और यह क्रम तब तक चलता रहता है जब तक कि खर्च उनकी सारी आय को निगल नहीं जाती। ऐसे लोग अंत में नष्ट हो जाते हैं, केवल इसलिए कि लोग चकाचौंध होंगे। अपने आप को बर्बाद करना मूर्खता है, अपने आप को बर्बाद करना मूर्खता है। दूसरे को देख के नहीं चलना है मेरे दोस्तों, दूसरे को देख के नहीं चलना है। जितनी चादर होगी हम उतना ही पैर फैलाएंगे। एक धनाढ्य सज्जन हमारे परिचित हैं, उनका कथन है, जब पहले पहल मैं धनाढ्य बना तब मेरी पत्नी के मन में विचार आया कि हमें एक उत्तम सोफ़ा लाना चाहिए। उस सोफ़े पर मेरे तीस हज़ार डॉलर आए। वह इस तरह की जब सोफ़ा घर पहुंच गया तो उससे मेल खाती कुर्सियों की आवश्यकता अनुभव हुई। उसके बाद साइड बोर्ड, कालीन, मेजें भी उससे मेल खाने वाली अनिवार्य हुई। यहाँ तक कि सारा का सारा फर्नीचर नया लाना पड़ा और अंत में मालूम हुआ कि घर बहुत छोटा है और इस फर्नीचर के सामने यह पुराने फैशन का है। तब नए फर्नीचर को खरीदने के कारण नया मकान को बाध्य होना पड़ा और इस प्रकार उस सोफे के कारण ही तीस सहस्त्र डॉलर खरीदने पड़े और उस नौकर चाकर अन्य साजो सामान और भवन के रख रखाव और शोभा पर ग्यारह हज़ार प्रतिवर्ष का खर्चा बांधना पड़ा। इसके विपरीत दस वर्ष पूर्व हम इससे बहुत अधिक वास्तविक सुख और आराम से रहते थे, क्योंकि उस समय हम हम पर आयोजन, चेष्टा व चिंता का भार न था। वस्तुतः तो ये जो तीन वर्ड है, आयोजन है, चेष्टा है, चिंता। आयोजन मतलब दूसरे को देख करके बड़े बड़े आयोजन करना। चेष्टा, उसके घर में सोफ़ा है, मेरे घर में वो मर्सिडीज खरीदा, मैं भी खरीदूँ। या किसी ने आपको उकसाया कि ऐसा क्या रखे हो, ऐसा क्यों सोफ़ा रखे हो, ये क्यों नहीं ले लेते, वो क्यों नहीं ले लेते, अरे भाई पैसा कौन देगा, मेंटेनेंस कौन देगा, खरीद तो लोगे, हाथी तो खरीद लोगे, मेंटेन कौन करेगा, चिंता का भार ना पड़े। वस्तुतः यदि अकस्मात अत्यधिक लाभ की एक बार मेरे लिए ना आ गई तो उस पर सोफे ने मुझे दिवालिया बना दिया होता। इसके साथ ही मुझे इस बात ने भी बचा दिया कि मुझे शीघ्र ही खर्च में कटौती का ढंग आ गया। यदि आप पनपना चाहते हैं, यदि आप पनपना चाहते हैं, यदि आपकी धनाढ्य बनने की आकांक्षा है तो आपके, आपको धन का मूल्य जानना होगा। आपको धन का मूल्य जानना होगा, इसका, उसका अध्ययन और अनुभव करना होगा। एक चतुर लेखक का कथन है, इस बात को कभी मत भूलिए कि आप उतने ही परिमाण में धन उपार्जित करते हैं जितने परिमाण में आप ईमानदारी से समाज की सेवा करते हैं।